वा भाई रोहित श्री लंका के खिलाफ हार गए भाई एक मैं चीतों हारे हैं अभी बहुत कुछ बाकी है अब क्या बाकी है मैं चार गए टॉस हार गए जीरो पे आउट हो गए और क्या बाकी रह गया भाई अभी पूरी सीरीज बाकी है तुम जाओ चुटी मनाओ तुम लोग इदर हार रहे हो उदर मैं चुटी मनाओ तुने तो कहा था इतना लंबा छक्का मारेगा के बाल समंदर तक जाएगा तुने तो एक भी रन नहीं बनाया थंड रखो भाई एक मैं जीतो हुई है मैं इसलिए आ रहा हूँ कि हार कर जीतने वाले को रोहिट शर्मा कहते है चलो भाई तुमें रूबजा पिलाता हूँ दिमाग थंड़ा हो जाएगा एकदम सैलेंसर की तरह सैलेंसर तो गरम होता है ना नहीं भाई मेरी वाईक का सैलेंसर एकदम थंड़ा होता है क्योके मैं उसे पेट्रोल नहीं रूबजा पिलाता हूँ भाई रूबजा को छोड़ो मैं वाइस कापटन हूँ मैरी बाद भी सुनलो अरे यार तु वाइस कैप्टेन नहीं बन सकता, तेरी आवाज अच्छी नहीं है वाइस कैप्टेन मुझे बना दे रोहित नै, वाइस कैप्टेन मुझे बना दे रोहित यहीच आवाज चाहिए मुझे आईसी आवाज निकालेगा तो पक्का तुम ही वाईस कैप्टेन बनोगे अरे वाईस कैप्टेन का मतलब आवाज निकालना नहीं होता तु क्या निकालना होता है वाईस कैप्टेन बनने के लिए अरे कुछ भी नहीं निकलना यार बस मेरी तरह अच्छे प्लेयर होगे तो वह इस कैप्टेन बनोगे वा भाई कर्तिक क्या क्यार का कैप्टेन क्या बन गया तुझ में तो जकड आ गई अरे वो जकड नहीं अकड होती है ओई गर्मी का मोसम है गर्मी में अकड नहीं जकड आती है अकड तो सर्दी में आती है जियादा जकड मत IPL आने में अभी बहुत टेम बाकी है जिसका मुझे था इंतेजार जिसके लिए था दिल बेकरार वो घड़ी आ गई बहुत सही फैसला किया है कॉलकत्ता वालों ने मुझे कैप्टेन बना के अरे IPL को छोड़ो अगले मैच कैसे जीते हैं वो बताओ अरे टेंशन नहीं लेने का श्री लंका की बांगलादेश की सब की कमार तोड़ेगा रहे तेरा गपर बाई मैं किसी की कमार नहीं तोड़ूँगा मैं सब का रिकार्ट तोड़ूँगा अरे तू क्या रिकार्ट तोड़ेगा यार तू तो फुल्टास बाल पे आउट हो गया अरे मैं वो फुल्टास वाले कुरकुरे नहीं खाये थे न इसलिए आउट हो गया अगली मैच में दो पाकेट खा के आऊंगा भाई कुरकुरे ही खाना, कुरकुरा समझ के परेरा को मत खा जाना परेरा को भी खाना पड़ेगा, उसने ठाकुर साब की पिटाई की भाई टीम में दो परेरा है, खाने से पहले चक्कर लेना तुझे भी खाना पड़ेगा तुने दस बॉल पे 22 रन बनाए इतनी जल्दी क्या थी 20 ओर तक अराम से खेल लेता उसके बाद मारना चाहिए था ना 20 ओर का ही तो मैच है उसके बाद क्या मारूं हाँ, अब पता चला हम लोग मैच क्यों हो रहे है अगली मैच में जिसका श्राइक रेट कम होगा उसको मैं समंदर में पटक दूँगा भाई, इस मैच में भी कुछ लोगों का श्राइक रेट कम था नहीं, इस मैच में मनीश पंडे और रिशप पंड को माफ कर दूँगा अरे इन दोनों से भी कम श्राइक रेट था किसी और का किसका जिसने चार बॉल पे जीरो रन बनाए उसका अरे कहा ना ये अगली मैस से होगा मेरे बगेर मैच जित गए तुम लोग हाँ भाई बहुत बढ़िया के अप्टेंशिप की मैन है तुम्हें तो किपिंग ही नहीं आती हर विकेट की पर ढोनी नहीं होता चलो भाई अगली मैस की तयारी करते है आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो और हमें इंस्ट्राग्राम पे भी फालो कर लो नहीं तो असली वाला गपर आ जाएगा